चतुर खरगोश द क्लेवर Rabbit बच्चों, जानते हो, ताकत से बड़ी बुद्धि होती है। यदि हम मुसीबत के समय बुद्धि से काम लें तो बड़ी से बड़ी मुसीबत को भी दूर कर सकते हैं। आज हम एक ऐसी कहानी पढ़ेंगे जिसमें एक नन्हे से खरगोश ने अपनी बुद्धिमानी से ताकतवर शेर को हरा दिया। आओ, मेरे साथ साथ तुम भी पढ़ो। एक था जंगल। उसमें एक बलवान शेर रहता था। वह सभी जानवरों को मारकर खा जाता था। एक दिन सभी जानवरों ने मिलकर सभा की। सभा के बाद सियार ने शेर से प्रार्थना की कि अब से हर रोज एक जानवर आपके भोजन के लिए आ जाएगा। शेर ने सियार की बात मान ली। एक दिन एक खरगोश की बारी आई। वह सोचने लगा कि कैसे शेर से छुटकारा मिले। वह जानबूझकर देर से शेर के पास पहुँचा। अब शेर को बहुत तेज भूख लगी थी। छोटे से खरगोश को देखकर शेर गुस्से में आ गया और उसने खरगोश से देरी से आने का कारण पूछा। खरगोश ने बताया कि मुझे रास्ते में एक दूसरा शेर मिल गया था और वह अपने आप को इस जंगल का राजा बता रहा था। यह सुनकर शेर ने खरगोश से दूसरे शेर के पास ले जाने को कहा। खरगोश शेर को एक कुएँ के पास ले गया। वहाँ पहुंचकर खरगोश ने कहा कि महाराज, वह शेर आपके डर से इस कुएँ में छिपकर बैठ गया है। शेर ने जब कुएँ में झांका तो उसे अपनी परछाई दिखाई दी। उसने परछाई को ही दूसरा शेर समझ लिया और बहुत गुस्सा हो गया। वह गुस्से के कारण उस कुएँ में कूद गया और मर गया। देखा बच्चों कि कैसे एक छोटे से खरगोश ने अपनी बुद्धिमानी से न केवल अपनी ही जान बचाई, बल्कि जंगल के दूसरे जानवरों की भी रक्षा की।